माननिय प्रधानमंत्री जी प्रणाम माफ करिएगा मेरा सवाल परिक्षा पर अधारित नहीं है पर कृपया करके आप इस पर हसीरा नहीं है आज कल के बच्चे प्रपर खाना नहीं खाना चाहतें सारा टाइम चिप्स चॉकलेट और जंक पर उनका धान रहता है आप कृपया करके हमें ये बताइए कि हमें इसके बारे में क्या करना चाहिए इसी प्रगार के कुछ और सवाल भी मेरे साथ है और ये नरेंद्र मोदी एपर चटिसगड राइपूर से सुनीता पॉल जी ने लिखा है सर हमारे बच्चों को हम जो टिपिंग में देते हैं वे उस चीज को खाते नहीं और हमेशा फास्फूर खाने की जीत करते हैं कि रुपया इस मुद्दे पर हमारा मार्दर्शन करें मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मैं ये सारे सवाल सुनकर के मुस्करा हूं या जोरों से हस बढ़ू अगर इस बुद्दे पर हम मनोवग्यानी तरीके से आगे बढ़े तो शायद इसका समाधान आसान हो जाएगा हमारी जो ट्रेडिशनल खाने की चीजे हैं मनोवग्यानी गुरूप से उनके प्रती हम सहज रूप से गौरव का भाव पैदा करें उसकी जो विशेस्ता है उसकी बात करें खाना पकाने की हमारी जो प्रक्रिया है कि चन की जो एक्टिविटी है वो घर के बाके सदर्शों को पता होनी चाहिए कि कितनी मेहनत करने के बाद खाना पकता है बच्चों के सामने भी ये सारी बाते चर्चा में लानी चाहिए कैसे खाना पकता है कितनी देर लगती है कितने इंगेडियंट्स होते है उन्हें मैसूस होगा कि आखिर कितनी मेहनत का काम होता है और तब जाकर के मेरी थाली भरती है दूसरा आज के जमाने में खाने पीने की बहुत सारी वेबसाइट है हेल दी फूर की भी कोई कमी नहीं है क्या हम इनसे भी जानकारिया जुटा कर ऐसी चीजों को लेकर कोई गेम डेवलॉप कर सकते हैं जो हम हपते में एक बार खेल सकें जैसे गाजर है करट उसके इंपोर्टन्स पर हम बोलें उसके क्या फाइदे होते हैं क्या लाब होते हैं क्या नूट्रियंस होते हैं ऐसा करके देखें दूसरा हम सब के घर में जो फैमिली डॉक्टर है वो डॉक्टर एक प्रकार से मित्र होते हैं जब कभी उनका घर आना हो तो उनकी बाते पुरा परिवार सुने कि कि इस प्रकार के खाने का क्या महत्व है नूट्रियंस कहां से मिलते हैं क्या खाना चाहिए वो बता सकते हैं कि आपके घर में क्या प्रॉब्लेम हेरीडिटरी है और उनसे बचले के लिए क्या खाना आवश्यक्त है इससे भी बच्चों को फायदा होगा तीसरा अब टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप अब बच्चों में यह क्या आपको तकलीफ हो रही है खास करके खाने के विशे में टीचर को समझाईए टीचर को विश्वास में लीजिए अब देखिए टीचर बड़ी कुशलता से कथा कहते कहते बात करते करते हसी मजाग में उसके दिमाग में फर देगा कि यह क्यों करना चाहिए और टीचर के कहने का बच्चों पर अलगी असर होता है हमें भी कुछ कुछ नए एक्सपरिमेंट करते रहना चाहिए मैंने काप ही ऐसे उधान देखे हैं जहां परिवार में ट्रेडिशनल खाना ही बच्चों को मोडन रंग रूप में बना कर दिया जाता है तो उसे बच्चों में भी उसको लेकर एक श्वाभाविक आकर्शन पैदा होता है खर यह मेरे सिलेबस के बाहर का पिचया है तो यह हो सकता है शायद मरी कुछ बाते काम आजाए आपको